Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Westindies women versus India women ODI match जो कि खेला जाएगा सेडन पार्क हैमिल्टन में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से चेंजेस हो सकते हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। सो अगर आप लोग नए हैं सो आप हमारे साथ Telegram Channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा Telegram Channel है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ के साथ कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के, और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, बहुत सारी वीडियोस आपके लिए आने वाली है आईपीएल के ऊपर भी। सो आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। सो बात करते हैं यहाँ पर वेन्यू की। सो सेडन पार्क में मैच होने वाला है। सो यहाँ पर हैमिल्टन में इंडिया का एडवांटेज ये रहेगा, लास्ट मैच इंडिया यहां पर खेल के आ चुकी है। वहीं जो है वेस्ट इंडीज जो दोनों मैच जीत कर आ रही है, उन्होंने इस ग्राउंड पर इस वर्ल्ड कप में अभी तक मैच नहीं खेला है। तो यहां पर मैच नंबर तीन हुआ था यहां पर ऑस्ट्रेलिया का और इंग्लैंड का, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए तीन सौ दस रन बनाए थे। वहीं इंग्लैंड ने भी काफी अच्छे चेज किया था और टू नाइनटी एट तक वो उनकी टीम भी पहुंच गई थी और ऑस्ट्रेलिया मैच बारह रन से जीत गई थी। फिर मैच एट यहां पर हुआ जो इंडिया का लास्ट मैच था, उसमें न्यूजीलैंड ने पहले बैटिंग करी है और दो सौ साठ रन बनाए हैं। वहीं इंडिया जो है वो एक सौ अट्ठानवे रन ही बना पाया था इस मैच में। तो अगर आप देखो दोनों दोनों जो मैच हुए हैं उसमें बैटिंग फर्स्ट करने वाले को एडवांटेज रहा है, साथ के साथ अच्छा अच्छे रन बने हैं दोनों मैच में। सेकंड मैच में भी देखो तो दो सौ सोलह न्यूजीलैंड ने भी बनाए थे, जो काफी अच्छा स्कोर माना जाता है। इंडिया ने एक सौ अट्ठानवे किए। रीजन ये था कि इंडिया बहुत ज्यादा स्लो खेला था, टॉप ऑर्डर काफी ज्यादा, मतलब गेम डेड ही चल रहा था। वो तो हरमनप्रीत ने बहुत अच्छी पारी खेली थी जो यहां तक भी पहुंच गए थे। अदरवाइज अगर टॉप ऑर्डर थोड़ा सा भी तेज खेलता तो ये चेज किया जा सकता था। तो यहां पर जो है इस मैच में भी टीम जो जीतती है पहले बैटिंग करना चाहेगी और एक लगभग दो सौ सत्तर अस्सी रन वाला स्कोर जो है पुटअप करना चाहेगी। बात करते हैं वेस्ट इंडीज की, तो यहां पर कोई चेंज होता हुआ नजर नहीं आएगा आपको, अगर अनलेस एंड अनटिल यहां पर कोई इंजरी हो जाए, जो अभी तक कोई चांसेस नजर नहीं आ रहे हैं। तो यहां पर जो टीम है बहुत तगड़ा खेल रही है और जो विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ जो है वो टीम जाना चाहेगी। ठीक है, सो यहां पर कोई खास चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। इंडिया की तरफ से बात करें तो इंडिया की तरफ से फर्स्ट मैच जो है शेफाली वर्मा को खिलाया गया था, जिसमें वो आते ही आउट हो गई थी। सेकंड मैच जो है भाटिया को खिलाया गया, लेकिन इस मैच में फिर इंडिया चाहे तो शेफाली वर्मा को वापस टीम में लाया जा सकता है। रीजन ये है क्योंकि टॉप ऑर्डर में थोड़ी फायर पावर चाहिए। भाटिया ने लास्ट इनिंग ठीक खेली थी, लेकिन काफी हद तक गेम जो है बहुत स्लो कर दिया था। उसके बाद यहाँ पर सो स्टार्ट नहीं मिल पा रहा है। सो एक टॉप ऑर्डर में एक ऐसा खिलाड़ी चाहिए जो थोड़ा तेजी से स्टार्ट दे सके। सो अगर टीम चाहे तो यहाँ पर वर्मा को ला सकती है, बाकी और कोई खास चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है क्योंकि बॉलिंग जो है वो इंडिया की काफी अच्छी नजर आ रही है। तो बात कर लेते हैं यहाँ पर Fan2play पर लीडर बोर्ड चल रहा है वर्ल्ड कप में, जिसमें आप टॉप रैंक में पच्चीस हजार रुपए विन कर सकते हो। काफी कम लोग खेलते हैं लीडर बोर्ड में, आपने सिर्फ ग्रैंड लीग लगानी होती है इसमें।
और आप अगर वो लगाते हो तो आपके ओवरऑल पॉइंट्स काउंट होते हैं। मैचेस जिस तरीके के हैं साढ़े तीन और साढ़े छः बजे, सो इस टाइम काफ़ी कम लोग हैं जो सारे मैच खेलने वाले हैं, सो आप अच्छी रैंक आराम से ला सकते हो। टॉप हंड्रेड में भी लाओगे तो हज़ार रुपये आपको ईजिली फ्री में मिल जाएंगे। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में FORTUNE रेफर कोड है, आप उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना। बात करते हैं Westindies Women की। दो मैच खेली है, दोनों जीती है और बहुत स्ट्रॉन्ग टीम नजर आ रही है। कल का मैच मजा आने वाला है देखने में। सो डॉटिन यहां पर ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी हेली मैथ्यूज के साथ। डॉटिन जो है दोनों मैच में स्ट्रगल करा है बैटिंग से। फर्स्ट मैच में बारह रन किए थे, सेकंड मैच में भी आते ही कैच ड्रॉप हो गया था, फिर इकतीस रन कर गए, लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर है और बॉलिंग जरूरत आने पर कर सकती है। जैसे फर्स्ट मैच में सीधा पचासवां ओवर इन्हें मिल गया था जिसमें दो विकेट इन्होंने निकाल लिए थे। लास्ट मैच में दो ओवर करे थे, बाईस रन दिए थे, सो ज्यादा कुछ इन्हें बॉलिंग से यूज नहीं किया था। सो आपको जरूरत आने पर बॉलिंग भी करके दे देती है और टॉप ऑर्डर में खेल रही है, लेकिन इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, जब चलेंगी अच्छी लंबी इनिंग भी खेल लेती है और ताबड़तोड़ चौके छक्के लगाती हैं, सो इंपॉर्टेंट है। हेली मैथ्यूज बेस्ट चॉइस रहेगी स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की। ओपन कर रही हैं, दस ओवर पूरे कर रही हैं, और क्या चाहिए। एक शतक भी लगा चुकी हैं, दूसरे में पैंतालीस रन किए थे और दोनों मैच में दो दो विकेट भी निकाले हैं, सो इंपॉर्टेंट रहेंगी और आपके लिए ग्रैंड स्मॉल लीग में बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहने वाली है। केसिया नाइट दोनों मैच में फ्लॉप रही हैं, प्लेयर ठीक है, वन डाउन खेलती हैं लेकिन विकेट कीपिंग नहीं कर रही हैं, सो उसकी वजह से रिस्क और हो जाता है। प्लस इनकी फॉर्म भी कोई ज्यादा खास नहीं है, दो मैच में ग्यारह रन किए हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छी आपके लिए डिफरेंशियल प्लेयर बन सकती है। एज अ नॉर्मल प्लेयर इन्हें ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। स्टेफानी टेलर की बात करें, पहले मैच में तीस रन किए थे, दूसरे मैच में फर्स्ट बॉल डक आउट हो गई थी आते ही, एक विकेट लिया था, चार ओवर किए थे, लेकिन इनसे बॉलिंग में ना जब ज़्यादा मतलब इतनी कंफर्टेबल नज़र नहीं आ रही थी, तो मुझे लगता है कि बॉलिंग इनसे ज़्यादा नहीं कराई जाएगी, ठीक है, और इसी वजह से शायद पहले मैच में भी इन्होंने बॉलिंग नहीं करी है यहाँ पर। सो इन्हें more of a batsman consider करना, अगर बॉलिंग कर जाए सो वो एडवांटेज होगा, लेकिन बहुत तगड़ी खिलाड़ी हैं और यहाँ पर अगर वेस्ट इंडीज़ को जीतना है इंडिया से तो मुझे लगता है टेलर को चलना चाहिए इस मैच में और एक आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन जाएगी। और ग्रैंड लीग में आप इन्हें ना कैप्टन ट्राई कर लेना, सिलेक्शन है ही नहीं और ये वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, बहुत तगड़ी ऑलराउंडर है, सो आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत बढ़िया चॉइस रहेगी। और अगर आप स्मॉल लीग में एज अ नॉर्मल प्लेयर भी अपनी टीम में ले लेते हो सो आपको जो टेलर है वो वन साइडेड विन करा सकती है। कैम्बल की बात करें सो विकेट कीपिंग कर रही है और दोनों मैच में अच्छे रन किए हैं, पहले मैच में बीस रन किए और पिछले मैच में छियासठ रन किए हैं, सो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स उभर के आ रही हैं, दोनों मैच में अच्छा खेली हैं, प्लस विकेट कीपिंग कर रही है, सो एक अच्छी चॉइस आपके लिए विकेट कीपिंग सेक्शन से बन जाएगी। सी नेशन की बात करें, एंड में आके हिटिंग करती है और दोनों मैच में सक्सेसफुली करा भी है इन्होंने, छत्तीस रन और उनचास रन, बट फिर भी रिस्क रहेगा, काफी लोग इन्हें ट्राई करने वाले हैं स्पेशली dream11 पे, क्योंकि क्रेडिट का इशू आएगा वहां पर, बट स्टिल इनको लेना एक रिस्क रहेगा क्योंकि बैटिंग काफी नीचे करती है और हर मैच में इतनी अच्छी पारी शायद ना खेल पाए। ले सकते हो कंसिडरिंग फॉर्म, लेकिन इनसे अच्छे और ऑप्शन अवेलेबल हैं, बट स्टिल अच्छा खेल रही हैं। आलिया एलिन की बात करें तो आपको एंड में आके थोड़ी बहुत हिटिंग प्लस अपने जो कोटा के हैं वो उसमें से छः सात ओवर आपको करके दे देंगी। पहले मैच में विकेट नहीं मिला, दूसरे में एक विकेट निकाला है, सो डिसेंट चॉइस रहेगी। हेनरी का भी सेम सिमिलर रोल रहता है, फर्स्ट मैच में इनको विकेट मिला, सेकंड मैच में इनको विकेट नहीं मिला, लेकिन यहाँ पर हेनरी मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर पिक रहेंगी। काफ़ी जो एग्रेसिव खिलाड़ी हैं जो एंड में आके हिटिंग भी करके दे देंगी और अगर बॉलिंग अच्छी करती हैं तो दस ओवर भी अपने पूरे करके दे सकती हैं। सो ग्रैंड लीग में ही फिर भी मैं ज़्यादा रिकमेंड करूंगा, आप स्मॉल लीग में भी चाहो अगर किसी को लेना ही है तो आप हेनरी को ले सकते हैं। अनीसा मोहम्मद की बात करें सो इंपॉर्टेंट बॉलर है और यहां पर दोनों मैच में दो दो विकेट निकाली है। लास्ट मैच में इन्हें ना थोड़ा अंडर यूज किया गया था, ठीक है, ज़्यादा ओवर नहीं करवाए थे, बट स्टिल दो विकेट निकाल कर गई थी और इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं टीम के लिए और यहां पर अच्छे खासे विकेट्स निकाल सकती हैं और अगर पहले बॉलिंग करती है तो मुझे लगता है काफी इंपॉर्टेंट बन जाएंगी। शकीरा सलमान की बात करें, पहले मैच में एक विकेट, लास्ट मैच में जीरो विकेट। आप बॉलर अच्छी हैं, अगर आप वेस्ट इंडीज के फेवर में टीम बना रहे हो और अगर वेस्ट इंडीज पहले बॉलिंग करती है सो आप सलमान को कंसीडर अपनी टीम में कर सकते हो, लेकिन उनसे बेटर अगर कोई प्लेयर है सो वो कॉर्नल जो है इनसे बेटर हैं थोड़ी बॉलर। पहले मैच में इनको भी विकेट नहीं मिला था, लेकिन दूसरे मैच में तीन विकेट निकाल के आ रही हैं। सो चॉइस हो, वैसे तो देखो अपने दिन पर कोई भी अच्छा कर सकता है, बट चॉइस हो सो कॉर्नल की रिसेंट फॉर्म जो है वो काफी अच्छी है। सो कॉर्नल जो है इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें सो यहाँ पर हेली मैथ्यूज, डॉटिन और स्टेफानी टेलर, ये तीनों ही इनकी वर्ल्ड क्लास प्लेयर हैं और तीनों ही इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पर बॉलिंग से देखा जाए सो अनीसा मोहम्मद और जो है कॉर्नल जो है ये इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। सो ये पांच प्लेयर इंपॉर्टेंट है, अगर ये कवर कर लेते हो तो काफी हद तक जो है वेस्ट इंडीज की टीम कवर हो जाती है। बात करते हैं India Women की, सो यार दो मैच में से एक हार गई है, एक जीती है। ये इंडिया के लिए बहुत बड़ा मैच है, इंडिया को ये मैच जीतना होगा क्योंकि यहाँ पर इंडिया न्यूजीलैंड से बहुत गलत हार गई है और अभी इंडिया के बड़े मैचेस ना आने बाकी हैं जो है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया से। सो वो बड़े मैचेस हैं जो इंडिया को जीतने हैं। सो अगर यहाँ पर वेस्ट इंडीज को हरा देती है इंडिया तो यहाँ पर तीन में से दो हो जाएंगे, फिर थोड़ी सिचुएशन ठीक है। लेकिन अगर वेस्ट इंडीज की जैसी फॉर्म है वैसी बरकरार रही सो इंडिया के लिए टूर्नामेंट में मुश्किल हो जाएगा। सो इंडिया को टॉप ऑर्डर को थोड़े से मुझे लगता है बदलाव करने चाहिए इस मैच में। यहाँ पर लास्ट मैच में जो फर्स्ट मैच में शेफाली वर्मा ओपन करते करते हुए नजर आई थी, आते ही आउट हो गई थी। लास्ट मैच में यस्तिका भाटिया जो है उन्होंने ओपन किया था, अट्ठाईस रन बनाए थे। भाटिया में अगर फैंटेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एक अच्छी खिलाड़ी हैं जो अपना विकेट जल्दी थ्रो नहीं करेंगी और अच्छी बैटिंग करती हैं, आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी बन सकती हैं, लेकिन थोड़ा स्लो खेली थी लास्ट मैच में भी। शेफाली वर्मा का कमबैक हो सकता है कंसिडरिंग कि टॉप ऑर्डर बहुत ज्यादा स्लो खेला है, जिसकी वजह से पिछला मैच जो है इंडिया हारी है। सो मेरे हिसाब से ही वर्मा को खेलना चाहिए कि एटलीस्ट अगर चल जाए तो एक इतना अच्छा स्टार्ट तो दे पाए, क्योंकि वेस्ट इंडीज के पास पावर हिटर्स हैं और इंडिया के पास टॉप ऑर्डर में नहीं है। सो अगर वर्मा खेलती हैं एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए बन जाएंगी। स्मृति मंधाना की बात करें, पहले मैच में बावन रन किए थे, दूसरे मैच में छह रन। इस मैच में मुझे लगता है एक अच्छी इनिंग खेलनी चाहिए यहाँ पर स्मृति मंधाना को, और एक आपके लिए स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाती हैं। दीप्ति शर्मा जो है वन डाउन बैटिंग कर रही हैं, पहले मैच में चालीस रन और एक विकेट, दूसरे मैच में पांच रन और एक विकेट। स्मॉल लीग की अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की ऑप्शन, क्योंकि अपने ओवर भी करती हैं, प्लस आपको वन डाउन बैटिंग भी करके दे रही हैं, सो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये टीम के लिए बन जाती है। मिताली राज आइडियली मेरे हिसाब से यार दीप्ति शर्मा की जगह जो है अगर मिताली राज वन डाउन आए सो वो ज़्यादा बेटर हो सकता है, क्योंकि मिताली राज जो है वो टाइम लेकर खेलती हैं अपना और फिर धीरे धीरे जो है स्कोर को थोड़ा चलाती हैं। सो यहाँ पर अगर मिताली राज वन डाउन आए ना वो ज़्यादा बेटर मूव इंडिया के लिए हो सकता है, क्योंकि अगर मिडिल ऑर्डर में गेम थोड़ा डेड होता है सो वो कभी कभी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, लेकिन मिताली राज मुझे लगता है इस मैच में अच्छा कर सकती हैं, क्योंकि अब थोड़े से जो है वो आ, मतलब आवाज़ उठनी स्टार्ट हो गई है। इंडिया को लास्ट मैच विन करना चाहिए था और जो अच्छी तरीके से हम हारे हैं, सो यहाँ पर मिताली राज मुझे लगता है इस मैच में अच्छा कर सकती है, एक अच्छी ट्रम्प कार्ड पिक आपके लिए बन जाएगी और ग्रैंड लीग के लिए अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेगी। हरमनप्रीत कौर पहले मैच में पांच रन, दूसरे मैच में इकहत्तर रन, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, बॉलिंग ज़्यादा नहीं करेंगी और बहुत ही ज़रूरत आने पर बॉलिंग करेंगी। अभी तक ये दोनों मैच में बॉलिंग नहीं करी है, so more of a batsman he count करना, लेकिन एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है। अगर आपको लगता है कि आज जैसा लास्ट मैच में हुआ था कि इंडिया का टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो जाएगा, तो वहां पर हरमनप्रीत कौर जो है इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। ऋचा घोष की बात करें, पहले मैच में एक रन, लास्ट मैच में जीरो, लेकिन ये एक अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी हैं। ये विकेट कीपर पहले तो बहुत अच्छी हैं और इंडिया जो है इवन दो पिछला मैच हार के आ रही है बट स्टिल इंडिया अच्छे खासे विकेट इस मैच में निकाल सकती है और ऋचा घोष जो है वो एंड में आके हिटिंग भी कर लेती है। सो अगर और हर हर कोई जो है वो कैम्बल के साथ जाने वाला है, अगर आप रिस्क लेना चाहते हो ना four member, seven member, eleven member mini grand league, उसमें आप ऋचा घोष को प्रेफरेंस दे सकते हो। यहाँ पर स्नेह राणा की बात करें, पहले मैच में तिरपन रन और दो विकेट और लास्ट मैच में जो है अट्ठारह रन बनाए थे और विकेट नहीं मिला था। सो एक अच्छी खिलाड़ी है जो अगर बॉलिंग करती है सो अगर अच्छी बॉलिंग करेंगी तो दस ओवर भी कर जाएंगी, प्लस बैटिंग से तो कंट्रीब्यूशन दे ही देती हैं, सो एक डिसेंट पिक आपके लिए बन जाती हैं स्मॉल लीग में। पूजा वस्त्राकर की बात करें सो अभी तक स्टार रही हैं इंडिया के लिए, पहले मैच में सड़सठ रन बनाए थे, फिर इंजर्ड हो गई थी सो बॉलिंग नहीं करी थी और दूसरे मैच में बॉलिंग करी सो यहाँ पर चार विकेट निकल आ, निकाल लिए, सो इंपॉर्टेंट बन जाती है, काफी अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है। अगर बात करें as a bowler so Jhulan Goswami जो है इंडिया की बेस्ट बॉलर है, काफी कम सिलेक्शन है, आप इनको प्रेफरेंस दे सकते हैं और ये जरूरत आने पर बैटिंग भी कर लेती हैं और अपने कोटा के दस ओवर ये पूरे करती हैं, इस चीज का भी ध्यान रखना है। यहाँ पर बात करते हैं मेघना सिंह की, जो लास्ट मैच में अनलकी थी, बहुत सिंपल सिंपल कैचेस ड्रॉप हुए हैं। ये स्टार्टिंग में बॉल इनकी ना स्विंग करा लेती हैं और ये ऐसी खिलाड़ी है जो आपको ग्रैंड लीग तक विन करा सकती है, क्योंकि देखो ये क्या है, इंडिया की तरफ से यहाँ पर झूलन गोस्वामी के आप 10 ओवर कंप्लीट मान के चलो, मतलब 8 से 9 ओवर एक आधा हमेशा रह सकता है, लेकिन 8 से 10 ओवर जो है वो झूलन गोस्वामी अपने करती है। यहाँ पर गायकवाड़ अपने 10 ओवर पूरे करती हैं, यहाँ पर मेघना सिंह भी ना अपने 7-8 ओवर पूरे करती हैं और ये स्टार्टिंग में इनसे बॉलिंग कराई जाती है। सो अगर स्विंग मिल जाए ना, और यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ की team, even though West Indies की वुमेन टीम हो चाहे मेंस की टीम हो, इनका यही रहता है कि अगर ये फॉर्म में है तो ये बहुत पिटाई करते हैं, लेकिन किसी भी मैच में ये आउट भी एकदम हो जाते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है। सो मेघना सिंह को ग्रैंड लीग में एज अ नॉर्मल प्लेयर और बहुत रिस्क लेने का मन कर रहा है, so captain vice captain, but वो बहुत रिस्की है, आ, लेकिन ग्रैंड लीग में consider as a normal player जरूर कर सकते हैं। यहाँ पर बात करते हैं राजेश्वरी गायकवाड़ की, दोनों मैच में विकेट निकाले यार, 4 विकेट 2 विकेट 10 ओवर पूरे करती हैं। इवन अगर आप डिफरेंशियल वाइस कैप्टन बनाना चाहते हो स्मॉल लीग में, सो गायकवाड़ के साथ आप जा सकते हैं। दो मैच में 6 विकेट, वार्म अप में भी अच्छी परफॉर्मेंस करके आ रही हैं। यहाँ पर बात करते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर की, सो यहाँ पर मंदना, मिताली राज, हरमनप्रीत कौर, दीप्ति शर्मा, यहाँ पर गोस्वामी और गायकवाड़ जो हैं इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। यहाँ पर अगर फॉर्म के हिसाब से देखा जाए तो पूजा वस्त्राकर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। Small league captain vice captain जो सब हर कोई करने वाला है वो मैथ्यूज है और दीप्ति शर्मा। अगर आप कुछ अलग करना चाहते हो सो स्मृति मंधाना या डोटिन के साथ भी आप जा सकते हो। ग्रैंड लीग में बात करें सो यहाँ पर कैप्टन जो है मिताली राज बहुत अच्छी चॉइस रहेंगी, स्टेफानी टेलर, दोनों को ही ज़्यादा लोग प्रेफरेंस नहीं देने वाले हैं। सो दोनों का कॉम्बिनेशन भी आप बना सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन का ग्रैंड लीग में। और यहाँ पर राजेश्वरी गायकवाड़ जो है विकेट्स निकाल रही हैं, सो यहाँ पर उनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। सो, यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास कैम्बल हैं, घोष हैं और यहाँ पर केशिया नाइट हैं। सो केशिया नाइट वन डाउन आ रही है। सो देखा जाए तो बैटिंग के हिसाब से जो डाउन सबसे बेटर है वो केशिया नाइट का है बस, लेकिन विकेट कीपिंग नहीं कर रही है और वुमेन्स मैच में अच्छे खासे विकेट कीपिंग के पॉइंट्स आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर कैम्बल और घोष बचती हैं। फिर कैम्बल की देखा जाए तो फॉर्म काफ़ी अच्छी है, पिछले मैच में छियासठ रन भी बनाए हैं। सो मैं कैम्बल के साथ जा रहा हूँ, लेकिन ऋचा घोष जो है एक अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी हैं। आप अगर रिस्क लेना चाहते हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं, क्योंकि ये विकेट कीपर अच्छे हैं और ये चौके छक्के एंड में लगा लेती है और अपने दिन पर आपको 40-50 रन बनाकर आराम से दे सकती हैं। लेकिन अभी के लिए मैंने कैम्बल को सेलेक्ट कर लिया है। बैटिंग सेक्शन में चलते हैं। सो जो दो खिलाड़ी मैं लूंगा अपनी टीम में वो है यहाँ पर डॉटिन और यहाँ पर मंदना, दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, ओपन करती हैं और अच्छा कर सकती हैं। यहाँ पर सी नेशन है जिनको काफ़ी लोग जो है टीम में लेकर जा रहे हैं, दोनों मैच में अच्छी परफॉर्मेंस करी है, आप भी इनको बिल्कुल कंसीडर कर सकते हैं। मिताली राज हैं जो टीम की कैप्टन है और इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं टीम के लिए। यहाँ पर भाटिया है और वर्मा है, जो भी खेलता है एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए बन जाएगा। सो, यहाँ पर अभी के लिए हम बैटिंग सेक्शन में डॉटिन और मंदना को लेकर चलते हैं। अभी ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं। सो, जो दो खिलाड़ी ऑलराउंडर सेक्शन मेरे पास होने ही होने वाले हैं वो है मैथ्यूज और यहाँ पर दीप्ति शर्मा। सो यहाँ पर स्नेह राणा है जो आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकती हैं। हरमनप्रीत कौर जो अपने दिन पे आराम से शतक भी लगा लेती हैं। सो यहाँ पर और टेलर जो हैं जो टीम की सबसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है वेस्ट इंडीज़ टीम की, तो यहाँ पर टेलर का भी ऑप्शन आता है। अभी चलते हैं बॉलिंग सेक्शन में। सो पहले हम वो प्लेयर को पिक कर रहे हैं जो हमारी टीम में होने ही होने चाहिए। सो यहाँ पर बॉलिंग में मैंने गायकवाड़, यहाँ पर मोहम्मद, यहाँ पर अनीसा मोहम्मद और पूजा वस्त्राकर को मैं लेकर चला हूँ। सो ये तीनों पिक मेरे पास आ गई हैं। अभी यहाँ पर झूलन गोस्वामी हैं जो इंडिया की बेस्ट बॉलर हैं, प्लस लोअर ऑर्डर बैटिंग कर सकती हैं। ओकोनल है जो पिछले मैच में तीन विकेट निकाल के आ रही हैं। यहाँ पर और जो ऑप्शन है मेघना सिंह, सलमान और एलिन जो है आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। सो, यहाँ पर हमारे पास आठ खिलाड़ी आ गए हैं। अब हमें तीन प्लेयर लेने हैं। सो, अगर यहाँ पर मैं जो लेना चाहूँगा वो है यहाँ पर टेलर और यहाँ पर मैं मिताली राज दोनों को लेना चाहूँगा, लेकिन हम दोनों नहीं ले पाएंगे क्योंकि दोनों को अगर ले लेंगे तो क्रेडिट ही नहीं बचेगा। सो एक को किसी को लेना है तो यहाँ पर आप टेलर को भी ले सकते हो या फिर मिताली राज को भी ले सकते हो। मैं यहाँ पर अपनी कैप्टन के साथ गया हूँ, सो मिताली राज को मैंने अपनी टीम में ले लिया। अब हमारे पास दो ऑप्शन जो है वो बच रहे हैं। टेलर को लेने का मन है लेकिन dream11 पे नहीं ले पाऊंगा, Fan2play ऐप पे ले लूंगा, लेकिन यहाँ पर नहीं ले पा रहा हूँ। सो अब हमने एट एंड हाफ क्रेडिट के हमें दो प्लेयर लेने हैं, या फिर अगर आप गोस्वामी को लेना चाहते हो सो गोस्वामी के साथ आप मेघना सिंह को भी कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ स्नेह राणा के साथ, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकती हैं। सो यहाँ पर अब हमारे पास एट एंड हाफ क्रेडिट बच रहा है, जिसमें हमारे पास ओकोनेल एक ऑप्शन है, यहाँ पर मेघना सिंह भी ऑप्शन है, सलमान है, एलिन है। सो ये कुछ ऑप्शंस हैं। सो मैंने अभी के लिए यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पर अभी के लिए मैंने अपने ओपनर यानी कि भाटिया के साथ गया हूँ, क्योंकि पिछले मैच में खेल अच्छा रही थी, बड़ी इनिंग नहीं खेल पाई और थोड़ा स्लो खेली खेलती हैं, सो इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। और शेफाली वर्मा खेलती हैं, सो मैं शेफाली वर्मा के साथ चला जाऊंगा। सो यहाँ पर मैंने अभी के लिए भाटिया रखी है। सो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम बन रही है, इसमें एक से दो चेंज हो सकते हैं depending upon toss. So final team आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, सो वहां पर जरूर जुड़ जाना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पर स्ट्रेट फॉरवर्ड, यहाँ पर हेली मैथ्यूज को मैं कैप्टन बनाने वाला हूँ, दस ओवर कर रही हैं प्लस ओपन कर रही हैं, और वाइस कैप्टन जो है दीप्ति शर्मा इंपॉर्टेंट रहेंगी। यहाँ पर आप स्मृति मंधाना डॉट इन को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, और यहाँ पर गायकवाड़ भी एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन सकती है। सो ये बन रही है मेरी स्मॉल लीग की टीम। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ Fan2play ऐप की मेरी क्या टीम रहने वाली है। सो Fan2play ऐप में मेरी जो है ऑलमोस्ट सेम टीम है। इसमें यहाँ पर मैंने क्या किया है कि भाटिया की जगह जो है मैंने स्टेफानी टेलर को ले लिया है। क्रेडिट का इशू नहीं आ रहा है, सो यहाँ पर इस टीम में मिताली राज और टेलर दोनों को मैं ले पाया हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने सिमिलर रखी है। इसका Refer code FORTUNE है, लोएस्ट एंट्री फीस है यहाँ पर, और आप यहाँ पर सिर्फ दो बैट्समैन लेकर पांच ऑलराउंडर भी ले सकते हैं। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में FORTUNE Refer code है, लीडर बोर्ड चल ही रहा है, सो उसमें जरूर पार्टिसिपेट कर लेना और डाउनलोड कर लो। चलिए चलते हैं dream11 ग्रैंड लीग टीम्स की तरफ।
सो, जो मैंने टीम नंबर वन बनाई है वो आउट एंड आउट इंडिया के फेवर में बनाई है। इसमें मैंने स्मृति मंधाना को कैप्टन किया है और वाइस कैप्टन दीप्ति शर्मा को। और यहाँ पर इंडिया के तीन बॉलर्स लेकर चला हूँ। यहाँ पर गायकवाड़ भी है, गोस्वामी भी है और वस्त्राकर भी हैं। और इंडिया की तरफ से भाटिया और यहाँ पर मिताली राज दोनों लिया लिए हैं मैंने। तो ये टीम ज़्यादा बेटर तब रहेगी अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है, क्योंकि उस उस केस में इन सबकी बैटिंग आने के फुल चांस है। तो तीस तीस चालीस चालीस रन भी बना दें तो आपके लिए टीम काफ़ी अच्छा कर सकती है। टीम टू जो है मैंने वो बनाई है वेस्ट इंडीज़ के फेवर में, इसमें सो वो वेस्ट इंडीज़ के फेवर में है। सो यहाँ पर हेली मैथ्यूज़ जो है उनको मैंने कैप्टन रखा है और वाइस कैप्टन जो वेस्ट इंडीज़ की बेस्ट खिलाड़ी हैं स्टेफानी टेलर उनको रखा है। और यहाँ पर डिफरेंशियल भी बन जाएंगे क्योंकि इनका सिलेक्शन ही नहीं है। तो यहाँ पर मैंने और तीन बॉलर के साथ गया हूँ, ओकोनेल और सलमान दोनों को मैंने इस टीम में रखा है। तो और यहाँ पर विकेट कीपर भी ऋचा घोष है। काफ़ी अच्छी टीम ये नज़र आ रही है। अगर आप देखो ना इसमें डिफरेंशियल प्लेयर्स काफ़ी ज़्यादा हैं। सो आप ये टीम तो ना मिनी ग्रैंड लीग में भी आप लगा सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से कल का मैच कौन जीतने वाला है और बेस्ट परफॉर्मेंस कौन सा प्लेयर देने वाला है। सो कमेंट करके जरूर बताना। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, सो टेलीग्राम पर जुड़ना इंपॉर्टेंट है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you guys.